असलाम अरेकूम वे दिया तो में दोस्ट के दिया से होंगे अच्छा आज की जो वीडियो है हमारी वह है वह ब्यूटीबर यूस्बी के अवाले से जिसमें हम एक कस्तुमाइज किसम की यूस भी जो है वो बनाना सीखेंगे इससे पहले की वीडियो में मैंने और डिस्क्राइब किया था सेम फाइल के तुरू आपके से चतने पास्वर आपको इस तरह की काफी जो है वो टेटा यो मेट्रियल अवेलिबल इसमें मुख्तलिप किसम के सॉफ़एर्स हैं टुट्रोलियल्स हैं बुक्स वगरा और तमाम चीज़ मुझूद हैं इस्पेशली टेक्निकल सॉफ़एर्स जहां मुझूद हैं जिसमें आपके पास सीमें पर लिएक्स पर काफी डिटेटेल्स के साथ अच्छा अब आते हो टॉपिक की तरफ टॉपिक हमारा जो है वाज का है वह बूटेवल यूएस बी और किस तरह की बूटेबल यूएस पी जिसके मतले के हम कह रहे हैं यह इसका और यू हूए जो बूटेवल यूएस पी का पर फिर से पहले मैंने एक डिजाइन की थी कस्टमाइज किसम की यूएस बी यह इसके अंदर आप अपना परसनल जो भी मैन्यू है वह खुट डिजाइन कर सकते हैं और जितने भी आप इसमें पूटेबल यसो से हैं वह खुट आड कर सकते हैं आप यहां देख सकते हैं कि मेरे इसमें परसन अपना लोगो जो है वो क्रेट किया हुआ है और इसके लावा यह लाफ साइट पर कम्प्लीट एक मैन्यू है जिसमें हमारे पास विंडोस सेवन इस्टालिशन विंडोस एक्सपी की इंस्टालिशन और यूटिल ट्रीस के अंदर जा है वह वो विंडोस मीनी एक्सपी विंडोस मीनी सेवन हाइडिन्स एक्रानिक्स और दूसरे इस तरह के जो भी हमारे यूसफुल सौफ़एर होते हैं ट्रॉबल शूटिंग के लिए पीसी के वाले से वाले से तमाम की तमाम मुझूत है यह मैन्यू डिजाइन करना भी हम सिखेंगे इस से मैनी होगा इन फ्यूचर हम आपका मीडियोस के अंदर खुद अपना मैन्यू करेंट करना और इसमें कुछ फाइल आइड करना भी सिखेंगे तो इस तमाम मकसद के लिए हमें जो सौफ़एर होंगे वह यह हैं पहला सौफ़एर है और यूफ यूस इसका लिटेस विजन ह इसका वैसी क्ली लिंक है जहां से अबसको इसी डिटाउड कर सकते हैं सेके हमारे पास विजन सौफ़एर होगा उसमें वह होगा विन्सेटिफ फ्रॉम यूस बी इसका परपस हमारे पास यह हो कि हम अगर चाहते हैं कि हम एक से ज़्यादा जैसा हमने इसमें देखा कि अगर हम विंडोस भी इंस्टॉल करना चाहते हैं तो उसका कुछ प्री डिफाइन जो हमारे पास मैनूलिस बनता है और कुछ स्ट्रक्चर है जो कोडिंग के हाले सौफ़ेर के तुरूल आटोमेडिकली अविलेबल हो जाता है थार्ड इंपोर्टन चीज हमारे पास है कि हम मैनूली हर चीज को दाहट नहीं करेंगे बलके कुछ हमारे पास प्रीडिफाइंड बूडिबल फाइल्स हैं बूडिबल फाइल्स है मुराद है कि जो हमारी कर सकते हैं यह कालोडी बनी वी यूज भी है इसके रूटना देख सकते हैं यह तमाम फाइले मौजूद है तो इसी के सेम कॉपी जो है वह हम इस यूज भी को बनाने के बाद हम इसके रूट में पेस्ट करेंगे जिससे हमारे जो प्रॉसेस है वह शॉट हो जाएगा काफ जो हमें दिख राता लैप साइट पर इस मेंडियो की मतलप इसको हम sampрь करने के लिए इसके एक फाइल होती है जो हमारे पास इस नाम से है menu.disc के नाम से है इसको से हमारे पास नोट पैड प्लूस प्लस भी अवैलिबल है हम उससे भी इसको आडित कर सकते हैं या windows का उपना यह बैसिकली जो भी बूटेबल फाइल इसो फाइल यह यह उती है उनको चेक करने के लिए रण करने के लिए होता है कि आप डॉस मूट पर जाया बगार उसको विंडोस मूट पर रहते हुए किस तरह बूटेबल चेक कर सकते हैं कि बूटेबल है या नहीं है तो यह यह होगा और फालू कर सकते हैं अच्छा रिकार्मेंट हमारी पूरी हो गई है और जो सौफ़ेयर मैंने जिकर किया रहा आप से उस मैं हमारे पास और यूफ यूस 3.3 मौजूद है इसके लाहा हमारे पास विंसेटिक फ्रॉं यूसपी 1.8 यह वीजी लिए इसके विवसा करेंगे इसके जास यूविन सेटप फ्रॉं यूस्पी के और इसलिशन से तो आप मैन में वेब साइट पर आप सकते हैं यह से यह साइट है तो दो सौफ़ेयर हमारे हमारे जो हम दूरा मेरे नेट से टाउनोड कर चूका हूं मैं अलोडी आप इसको टाउनोड करने के बा अच्छा यूस्बी के हवाले से आप इस बात को जो है इसको कन्फर्म करने के प्रॉपर यूस्बी सेलेक्ट करने हैं आप जैसे कि मैं देख रहे हैं दो यूस्बी मैं पास मौजूद है एक 16 जीवी जो अलोडी मैंने बूटेबल बनाई भी है और 32 जो मैंने बूटेबल मैं नाम भी डिफरेंट है तो आप यहां से भी कंफर्म कर सकते हैं कि कौन सी यूसबी का आपत है जो है बूटेबल बनाना दूसरा option हमारे पास क्या है boot selection इसमें से मैंने boot selection क्या लेनी है अगर आप जब open करेंगे software को तो आपके पास initially तीन चार options ही आ रहे होंगे लेकिन जो यह आप show advanced drive parameter properties पर क्लिक करेंगे तो आपके पास options जो है वो extend हो जाएंगे हमें जो required इसके अंदर वो हमने select करना है graphodos 0.4.6a तो यहाँ इसको select करेंगे आपके पास यहाँ पर यह option active हो जाएगा इसके लावा यह option में आपकास active हो जाएगा यह तोन option active होने के पाद इन मैंसी किसी option का selection नहीं करनी है आपने वॉलियूम आप वॉलियूम लेवल से मराद जो यूस बी का नाम है जो भी देना चाहिए आप दे सकते हैं अपर ठीक है फाल सिस्टम के दर हमारे पास एफ फैट 32 वाई डिफॉल्ड और लेकिन जैसी हम इसको click करते हैं तो हमारे पास मजीद options नीचे जो हो इसके extend हो जात इसमें मजीद या सेलेक्शन से नहीं करनी हमना है यहां देख सकते हैं कि हमारे पास फिलाली यूसबी भी कुल प्लैंक है और कुछ डेटा आपका है इसको पर बेक्शब जरूरू कॉपी कर लीज़े इसको में स्टार्ट करेंगे इस पास इसको एक तब हरी चेक कर लेते ह हैं 32GB एं तमाम सेटिंग्स एस पर रिपरमेट इसको स्टार्ट करेंगे हम यह ओप्शन देगा ओके करना है और उसके बाद हम इसको वेट करना है थोड़ा सा इसके कम्प्लीट होने कर रहा इसको हमने इसको कहीं ओपन किया है तो यह रणा में रसीव होगा है इसको हम क्लोस कर लेते हैं आपको एक मैसेज रसीव होगा इसका कम्प्लीट ड़न के हमाले से ठीक है अब हम आके चक्क करते हैं को क्या हमारी यूजबी जो है उसका आप दिख सकते हैं कि सका आइकन भी और हमारे पास यह तीन आप्षिन जो है वो रिसीव हो रहे हैं यह तीन फाइलेंस के अंदर मौझूद है ठीक है और इसको चेक करने के हाले से कि यह बूटिबल हुई है या नहीं हुई है इसको इस तरीके दिए चेक कर सकते हैं कि हम अब भी यूज़ करेंगे मौबलाइफ सीडी मैं चुम्कि अलड़ी यह सीडी है मापस थी तो इसको क्लोज करते हैं क्लोज करने के बाद हम इसको रन करेंग यूस्बी के जो हमारा ड्राइब नेम था वोके है हम चेक कर लेते हैं वजीद प्रॉसक जी और इस आउशन को मनोग करेंगे नो करने के बाद एक हमारे पास एक विंडो को लेगी और यह हमारा यह शो कर रही है कि हमारी जो यूस्बी बूटेबल बन चुकी है मैंनो डोट लिस्ट से जो है वह उसने अपनी जो भी इसका मैन्यू इसको फैच करने की कोशिश की है वर चूंके है कोई मुझू कुछ मौ इस फाइल्स थी जो मौश फाइल्स थी बूटेबल फाइल्स इन तमाम फाइल्स को हमने कॉपी करके उस यूस्बी के इंदर पेस्ट करना है लेकिन उससे पहले मैं को एक बात के लिए करना चूंग हम जब दूसरा सौफ़एर यूस करेंगे जैसा कि मैंने आप आप उसस इस यूस्बी के इंदर इसी यूस्बी के इंदर आपके पास Windows XP Windows 7 वागर अभी एड हो याद हो आपके आप इस उस भी एड हो तो आप इस आप्शन को यूस कर सकते हैं ठीक है तो हम इस साफ़एर का भी थोड़ा सा ओर्यू कर लेते हैं विन सेटप रूम यूस्बी 1.8 वर्जन है 64 विट चूंकि मैं रिस्टा में तो मैं इसको यह वाला जो सेटप है यह फाल यूस करूंग इसकी सेम वही सेलेक्शन इसके अंदर आप में देनी है प्रॉपर यूस और में ह musi करेंगे इसके अंदर हमने option mused करना है कि a black Institute our primary Sal united को च demostrar यहां सेटेप हमारे पास सेटप है उस-क Paается उसका पात भील्यATE उसके इसको कौपीच ऐसका पात देना है कि हम tp की रिक नहीं है ता हम सिर विंडू7 पे चलता है जो भी अगर हम करना चाहें उसकी ISO फाइल के इसको लिंक रिक्वाइड होगा जिस तरीके साइस पापस मुझूद है इन में से आप कोई भी जो ISO सेलेक्ट कर सकते हैं विंडोस की तो उसकी सेलेक्शन के बार आप उपन करेंगे इसको और यहां पर आके आपने गो का बटन ज कि एवन जो है वह इंस्टॉल करना चाहरे हैं या 8 एक का सेटफ इस यूजबी में सॉल करना चाहरे हैं तो उस तमाव उस्तमाँ प्रॉसस के बाद आपके पास इस तरह की जो हो फाइल्स विंडूस सेटप फाल विंडोस सेवन आल वर्जिंस एकस पी के मारे से मुझूद विंडोर 6P की तमाम तर रिस्क मरजूद हैं और इसी का एक separate menu जो है वो create होगा इस तरह किसे एक menu create होगा तो चुके हम यह तमाम steps फिलहाल हमारे जो purpose है वो यह है कि हम उस तरह के menu के साथ एक USB बराना चाहेंगे तो हम इन में से फिलहाल कोई भी option use नहीं करेंगे ठीक है यह step हमारे पास already हो चुका है तो हमें इस step में जरूत नहीं है windows xp की या windows 7 की USB बनाने के हवाले से ठीक है अगर इंगेस आपके पास यह file मुझूद नहीं है जो मैं आप से discuss किये थी कि हमें यह file required होंगी बूटेबल यूजी बनाने के हवाले से तो फिर आपने यह तमाम steps step by step करने otherwise चुंकि इस tutorial के अंदर जो भी detail दी गई है उसमें आपको ज़रूत नहीं पड़ेगे इन files की तो आप easily इसको create कर सकते है अचा next step में हमने क्या करना है कि हमने इन तमाम files को copy करना जो आपको लिंक link में download link में मुझूद है वीडियो की description link में मुझूद है और वहां से आप copy करके इसको paste कर देंगे यहां पर यह एक file है g r l d r इसको आपने replace करना है और बाकी की files को आपने यूँ ही रहने देना है एक file आपने replace कर दी ठीक है अब हम दोबारा इसको पूट करता है अचाब मेन्यू आप यह हमारी USB रैडियो गई है और आप देख सकते हैं कि इसके तमाम दर options रोलियाओड वही है जो हमारी पनी यूजबी का था लेकिन एक difference इसके अंदर वह डिफरेंस यह है कि हमारे पास यहां देखिएगा इसके अब हमने इस यूजबी के इंदर चाहिए इसमें आयसो कर जो फोल्डर है हमारे पास ठीक है उसके अंदर हमने अभी तक फाईले जो है वह आड नहीं किया तो आयसो कर जो फोल्डर है इसको मवजूद नहीं है हम इसके फोल्डर बनाएंगे इसके अंदर हम तेमाँ उड़ेबल फाईल जो है आयट करने के बाद इस मैनुरूट लिस्स के जो मैनु ए इसके अंदर हम इसकी जो है वो कोडिंग करेंगे इस पे हम अभी डिटेल में डिसक्रेशन करते हैं चुछी जो लंबी हो गई तो लिए नेक्स जो उसका पाट तु है उसके अंदर हम जो मैनुरूट लिस्ट है इसके अंदर हम जो है वो आइस उसकी फाईल के लिए कोडिंग और बार की तमाम डिटेल के सरह एड़ करते हैं तो देखते रहे हैं पार्ट टू आप जह है उसका मधीव टेल के लिए देख स झाल झाल